Hello everyone, welcome back to my channel life of Rashmi. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो देखिए दोपहर का टाइम है, अभी मेरे ख्याल से ढाई बज रहे हैं। बहुत तेज़ ठंड है, धूप तो निकली हुई है, मौसम खुला है, लेकिन घर के अंदर ठंड ना बहुत ज़्यादा तेज़ है। तो वही मैं नहा धो के पूजा वगैरह सब कर ली हूँ और ठंड इतनी तेज़ लग रही थी कि मैं छत में आ गई हूँ। देखिए चादर बिछा के आराम से मैं चादर में बैठी हूँ और मैं बोली चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेती हूँ। और ठंड की वजह से कि क्या है, मेरे को ये पीठ में और इस साइड ना पूरा पीठ में शोल्डर वगैरह में ना बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। लेडीज़ का तो रहता है सुबह से उठ जाना है, फिर काम स्टार्ट हो ही जाता है। हालांकि मैं उतना ज़्यादा नहीं करती हूँ, लेकिन फिर भी बर्तन वगैरह कुछ करना है, रखना है, थोड़ा तो चलना फिरना होता है क्योंकि काम वाली आती है तब तक मैं ज़्यादा कुछ नहीं करती। बाकी मेरे को और कुछ नहीं करना पड़ता है, लेकिन फिर भी सुबह से उठ के, अब ठंड इतनी तेज़ है तो ठंड लगती ही है और मेरे को कार्डिगन पहनने की आदत नहीं है, शॉल ओढ़ती हूँ बस, जैसे ज़्यादा काम रहता है तो शॉल भी निकाल देती हूँ। तो वही ठंड लग गई है कि क्या है, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। ये ये गर्दन में और ये पीछे साइड पीठ में, दोनों शोल्डर में। तो वही मैं बोली कि चलिए मैं आती हूँ, थोड़ा सा थोड़ी देर धूप लेके आऊँगी। मैं नहाई भी हूँ तो बहुत तेज़ गर्म पानी से थोड़ा सा सिकाई करी हूँ, मतलब गर्दन वगैरह में, गर्दन में पीठ में थोड़ा तेज़ गर्म पानी डाली हूँ ताकि उसे थोड़ी सिकाई हो जाए। और अभी आके धूप में बैठी हूँ और पीठ इसी साइड करी हूँ ताकि तेज़ धूप पीठ के साइड लगे तो शायद उससे थोड़ा सा आराम मिले, क्योंकि शाम अभी तो ठंड है ही और शाम को तो बहुत तेज़ ठंड हो जाती है। आज मैं बड़ी भी बनाई हूँ, उसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। आज तो मैं नहीं करी, मैं आप लोग को दिखाती बस हूँ। देखिए थोड़ी सी बनाई हूँ, बैक कैमरे से दिखाती हूँ। ये देखिए आज मैं थोड़ी सी बड़ी बनाई हूँ, ज़्यादा नहीं बनाई हूँ, बस इतनी बनाई हूँ और मैं आप लोगों के साथ इसको शेयर करूँगी। अलग से बड़ी की बहुत अच्छी बड़ी बनती है और छत्तीसगढ़ की बड़ी तो वैसे भी फेमस है, है ना।
तो देखिए शाम का ये सीन है, वही छः बजे का है करीब। मैं ऊपर छत में ही, मैं बोली चलिए टहल लेती हूँ। तो वहीं से बच्चे जो हैं खेल रहे थे। देखिए ये मंदिर है, बिल्कुल हमारे घर के सामने ही है और ये वहीं पे जो ग्राउंड है वहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं। बहुत अच्छी चहल पहल रहती है शाम के समय। और उसके बाद फिर वहाँ पे आरती होती है, तो बच्चे आरती देखिए कैसे करते हैं।
उसके बाद फिर मैं नीचे आ गई हूँ और फिर डिनर बना रही हूँ। तो ये देखिए उधर पे सब्ज़ी फ्राई कर चुकी हूँ और इधर पे दूध आ गया था तो फिर दूध में चलिए वो भी छान के डाल दे, रख देती हूँ। तो आजकल क्या होता है कि दूध दो जगह आता है, एक जगह ये गाय का दूध है तो ये पीने के लिए अलग से गाय का दूध लेते हैं तो वहाँ पे ज़्यादा दूध नहीं मिलता है तो सिर्फ ये पीनों के, पीने के लिए आता है। और दूसरा दूध आता है भैंस का तो वो आता है चाय वाय के लिए। तो बस यही हो गया, पहले एक ही गंज चढ़ानी पड़ती थी और अब दो गंज में दूध आता है। तो बस दूध दूध में छान के और दोनों, दो गैस चूल्हे जला के और उसमें मैं चढ़ा दी हूँ। बीच बीच में सब्ज़ी भी चलाती जा रही हूँ, चूँकि मैं सब्ज़ी फ्राई कर दी थी और टाइम हो गया है डिनर का। उसी बीच में <clears throat> मैं मलाई सुबह आप निकाल के गई थी फ्रिज से कि उसका मेरे को मक्खन बनाना है, तो बस मैं मिक्सी में ही निकाल रही हूँ। बहुत अच्छा मक्खन निकलता है मिक्सी में, एक आध बार आपको और बता चुकी हूँ। तो बस मैं फिर वही जो मलाई है उसका मैं मक्खन निकाल के रख दूँगी। और ये देखिए कितना अच्छा मक्खन निकल रहा है। दो बार में मक्खन निकला है, तो एक बार का निकल गया था, ये दोबारा का है। और देखिए बहुत अच्छा मक्खन निकल जाता है। तो इस तरह से मक्खन मैं निकाल ली और ये पूरा मक्खन निकल गया है। लेकिन अभी मैं उसको गर्म नहीं करूँगी, उसको मैं फ्रिज में रख रख दूँगी और मैं कल करूँगी, क्योंकि अभी टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है। सब्ज़ी उधर पे होती जा रही है, दाल चढ़ी, दूध चढ़ा है सॉरी। और यहाँ पे मैं बोली पहले रोटी सेक लेती हूँ। तो ये देखिए सबसे पहले गाय की रोटी है, छोटी रोटी है। तो मैं एक बात बता दूँ कि हम लोगों के यहाँ जो है ना, शुरू से मैं देखती हूँ कि गाय की जो है लोई जो रहती है वो बड़ी रोटी के बराबर रहती है, लेकिन साइज़ उसका छोटा रखते हैं, <clears throat> ऐसा होता है। इसलिए मैं छोटी रोटी बनाती हूँ। और बस गाय की रोटी निकल गई है और अब बाकी रोटियाँ भी मैं एक एक करके सेक लूँगी, है ना। तो उधर सब्जी हो ही रही है, इधर पे रोटी भी हो जाएगी। फिर देखिए आगे मैं क्या करती हूँ।
तो ये देखिए इधर पे रोटी सिक गई है तो मैं उसमें सब में घी लगा के रख रही हूँ कि गर्म रोटी में तुरंत लगा दो, फिर तुरंत डिनर करना भी है। तो बस मैं घी लगा के रोटी में रख दी हूँ और गैस में चढ़ा दी हूँ कढ़ाई और उसमें डाल दी हूँ तेल। और अब मैं बनाऊँगी ये जो उड़द दाल भीगी हुई रखी है, पिसी हुई रखी है मतलब जो मैं बरी बनाई थी तो उसी की थोड़ी सी दाल बच गई थी तो मैं बोली चलिए उसके बड़े बना लूँगी। तो उसमें अभी डिनर के साथ जिसको जो मतलब सूखे बड़े हम लोग के यहाँ ज़्यादा पसंद करते हैं सब लोग तो वो सूखे बड़े गरम गरम जो भी जितने खाएँगे तो खा लेंगे और उसके अलावा जो बचेंगे तो उनको फिर मैं दही में डाल दूँगी तो इस तरह से हमारे दही बड़े बन जाएँगे। तो बस मैं सूखे बड़े सेक रही हूँ। तो देखिए सूखे बड़े भी सिक गए हैं पूरे। अब इसको मैं जो दही, जितने खाना था लोग खा लिए और फिर बाकी को मैं दही में जो छाछ बना के और उसमें नमक, पिसा जीरा और थोड़ी सी लाल मिर्च डाल के मैं भिगा दी थी। और उसके बाद ये पूरे देखिए बहुत अच्छे से गल चुके हैं और ये दूसरे दिन की क्लिप है। तो मैं इमली की चटनी बनाई हूँ, आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी बाद में। और दही में थोड़ा सा नमक मिला के उसको थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा कर ली हूँ। और अब देखिए ये दही बड़े में चटनी और दही के साथ खाइए तो बहुत टेस्टी लगता है। तो दो ठो दही बड़े निकाली हूँ, पूरे भीगे हुए हैं और उसमें फिर दही डालूँगी, चटनी डालूँगी और थोड़ा सा पिसा जीरा डालूँगी। तो बहुत सुंदर, बहुत ही टेस्टी लग रहे थे एकदम। और चूँकि भीग चुके थे ना, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत अच्छे बने थे। देखने से भी आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। और ये थोड़ा सा पिसा जीरा डाल दूँगी। इसमें चाहे तो आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं वो सब नहीं डाली हूँ, सिर्फ पिसा जीरा डाली हूँ। ये देखिए कितना इजी कट गया, आप लोग भी टेस्ट करके बताइए कैसा बना है, बहुत ही टेस्टी बना है।
तो देखिए ये कल वाली वीडियो ही कंटिन्यू है और कल डिनर वगैरह करने के बाद फिर मैं कुछ भी शूट नहीं कर पाई। और आज फिर सुबह का पूरा सब काम वाम निपटा के खाना वाना जब सब खा के आ गई हूँ, लंच वगैरह सब हो गया है। उसके बाद फिर मैं छत में आई हूँ धूप में, तो मैं बोली चलिए वीडियो को एंड कर देती हूँ। कल स्टार्ट भी मैं इसी जगह से करी थी और एंड भी इसी जगह से कर रही हूँ। तो ठीक है, अगर ये वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिए, कमेंट करके बताइए और शेयर कीजिए अपनी फैमिली में, फ्रेंड्स में। और जो लोग भी मेरे चैनल पर आज नए आए हैं या जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप लोग भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन जरूर प्रेस करिए जिससे कि नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच जाएंगे। ठीक है, तो फिर चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।